जैहन सातियों, सातियों मैं आपका शारुक और आपके सामने एक बार फिर से आज जरू हूँ तो भाईयों काफी दोस्तों का कमेंट आ रहा है कि सर इस्टुमेंट का चुनाब कैसे रखे तो मैं आज आपके सामने ये रखे हुए इस्टुमेंट तो मैं आज बताऊंगा कि इस्टुमेंट society कुछ नाव कैसे क्या जाए تو पहले आपको मैं तुम्ट में बताँ यह लुए हजी हिए तीक पहले ही तो चाबी अच्छी होना चाहिए उसके बाद ये माउथ पीस अच्छा होना चाहिए क्योंकि इस्ट्ुमेंट यहां से वस्था है इस माउथ पीस की कारण ठीक है तो यह तीन प्रकार के आप माउथ पीस देख रहे होंगे मैं आपको लिकाल के बता दू यह माउथ पीस बता दू जिसके ह्ई नोड नी लेखलते वह इस माउथ पीस का चैन करें यहां से मौटा होगा और यहां से तोड़ा फेच्छेदिस का चोड़ा सा होगा ठीक है अगर उसके नोड लिकल ले SW इस प्रकार में यह यूज किया जाता है और जिसके ज्याता है जादा जह तो मेरे इसाब से सबसे अच्छा माउथपीस यह वाला है अगर आपको चाहिए होगा तो आप मुझे कॉल करके यह माउथपीस मंगा सकते हैं जिसके नोट नहीं आ हैं वह इस माउथपीस से बजाएंगे तो उसके 100% नोट ऊपर के आ जाएंगे काफी लड़के बहुत परेशान है मैंने काफी लड़कों को यह माउथपीस दिया है और जिसके नोट नहीं आ रहे थे उनके हाई नोट इससे आए ठीक है यह हो गया माउथपीस अब आपको च अजन्दार होना चाहिए और उसकी यह चावी आए चावी अच्छी होना चाहिए और सबसे अच्छी पहली चैन होता है यहां से इसको कोलो आप और इसको देखो यह कैसा है हलका तो नहीं है यहां से देखना और इसके अंदर से देखना यह हलका तो नहीं है यहां से चैन ह कुछ लावी गो यह श्मय पीड माल होग USA में तो आपसे सामने buraya यह अचे वगोल और या इग ड़े में अचितने हैं तो मैं आपको बता दू कर ये साहय दूल ये यह इस दा merits नार ये जिए यह i.e. इसका art number यह लिखा हुगा है और रही mouthpiece की बाद तो इसके mouthpiece में यह देखो आप झाल जूब करो थोड़ा यह mouthpiece i fey को मौटा आये यहां से और तगड़ा आये अच्छा है और यह mouthpiece हलका है तो इसका आht idPatclock तो इसमें भी बात कर लें तो किससे बज़लत आई यह यह माऊथ पीस 생각 होना जाहिए सबसेत माउथपीस जाये हैँ ठीक है तो इसमें और इसमें इसमें रहता है बजन जतना अच्छा बजन हो गांगा क उतना अक्छा बजन हो गा 800 ग्राम 500 ग्राम अगर थोड़ा महंगा आता है महंगी जतना बजन जादा होगा महंगा हो रहेगा लेकिन जतना बजन होगा उतना अच्छा भीकुल होगा और आप पे बजन नहीं है तो 500 ग्राम से कोई कम मत लेना 500 ग्राम काम चला देगा चल जाएगा लेकिन 500 ग्राम से तो सबसे कोजिस करना 800-1 के आसपास आप बिगुल ले उसकी क्वालिटी अच्छी होगी आपको बजाने में मन न लगेगा और में सिर्फ और सिर्फ इसमें यही रहता है कि इसमें अवाज का अंतर रहता है ठीक है यह इसका चैन हो गया और यह बिगुल का चैन हो गया अब इसमें CRPF में इसके बाद क्या रहता है तो आपको काफी दोस्तों का ही कमेंट आ रहा है कि सर बिगुल बहे रहा तो सब ठीक है लेकिन आव इसमें सिखाया क्या जाता है तो बाई हो जिए लड़के बेंड वालों से सीख रहे हैं और जिसको आता नहीं है बैसी खोल-खोल नहीं करेगा आपको ज्यान होना चाहिए बैस्टन म्यूजिक का अभी तो ये हैंड मेट मेरी किताब है ये लड़कों की किताब है बाद बागी यह है मैं आपको एक नेक्ट वीडियो में पूरी बैस्टन म्यूजिक की जानकाजी दूँगा कैसा होता है क्या करते हैं तो अगर आपको बेस्टन मीजिक नहीं आता है तो अधिकारी आपको फैल कर देगा तो पहले आप कहीं भी सीखें बेस्टन मीजिक के अर्कॉर्डिंग सीखें जिससे कि आप अधिकारी से पास हो सके और ट्रंपिट जो सीखना चाहते हैं वह माउथपीस का अच्छा चेहन करें माउथपीस जितना अच्छा होगा ट्रंपिट उतना अच्छा बजेगा ठीक है भाईयो तो बताईए आप अब आपकी जो भी इंक्वारी हो तो मुझे कमेंड में बता सकते हैं मैं नेक्ष वीडियो में कोसिश करूँगा कि जल से जल आपको उसकी सॉल्व करके बेज हू और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंड में बताना और जो जरूरत मन दोस्ते हैं उनको उन तक सेर करना जिससे उनका भी भला हो और जिसको भी सीखना हो मद्द पृतिस ग्वालियर में अकेडमी चल लही है वो आके सीख सकता है तो भाईयो मेरे वीडियो कैसा लगा कमे लेहिन जवाराओ